हेलो फ्रेंड्स, बीएससी की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट वेलकम है। My name is Ashish Giri और आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे BSc 2nd year Botany का फर्स्ट सेमेस्टर है, diversity of angiosperm systematic development and reproduction. और इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूं। आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा। जैसे आप उस लिंक पर प्रेस करेंगे आप उस प्लेलिस्ट तक पहुँच जाएंगे। दोस्तों, इस सेमेस्टर से एग्जाम पेपर 2021 में आने वाले कुछ एक्सपेक्टेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को मैं अपलोड कर चुका हूं। अगर आपको वीडियो देखना है तो आप चैनल के अंदर जाएंगे, आपको प्लेलिस्ट अलग से मिल जाएगा या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, डोंट वरी। दोस्तों, इस सेमेस्टर से हम डिस्कस कर रहे हैं फैमिलीज़ को, और फैमिलीज़ के अंदर अभी तक हमने कवर किया रेननकुलेसी फैमिली, फैमिली एपीएसी जिसे हम अम्लीफेरी के नाम से भी जानते हैं। तो इस फैमिली, ये जो फैमिली आती है डाइकोट से बिलोंग करती हैं, जबकि आज जो मैं फैमिली डिस्कस करने वाला हूं वह है family Poaceae और ये मोनोकोट से बिलोंग करती है। तो दोस्तों, अगर आपने एग्जाम पैटर्न देखा है अभी तक के जो प्रीवियस ईयर के अपने सोल्ड या अनसोल्ड पेपर उठाकर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि जनरली जो एग्जाम पैटर्न का एक जो जनरल व्यू होता है उसमें आपको मोनोकोट और डाइकोट दोनों से आपको एक एक एग्जाम्पल दिया जाता है। डाइकोट के अंदर सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस, जो क्वेश्चंस में रिपीट होने वाली फैमिली है वह है फैमिली एपीएसी, जिसे हम अम्लीफेरी के नाम से जानते हैं। ठीक है, जनरली क्या था कि अम्लीफेरी पहले इसका नाम रखा जाता था, लेकिन फिर उसके बाद according to ICBN international code of botanical nomenclature के अकॉर्डिंग इसका नाम चेंज कर दिया गया, क्योंकि हम जानते हैं कि जब भी आप फैमिली का नाम लिखते हैं तो आपको सफिक्स में एसी जोड़ना पड़ता है और ये आईसीबीएन का रूल है। ठीक है, और इसका इसी फैमिली एपीएसी का एक मेंबर है एपीएम, उसी के नाम से इसका नाम एपीएसी हो गया, ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। उसी तरीके से जो family Poaceae है इसको हम पहले Gramineae के नाम से जानते थे और आईसीबीएन के अकॉर्डिंग इसका, इसका नाम भी चेंज करके पोएसी रखा गया। तो पोएसी फैमिली के अंदर आज मैं क्या-क्या डिस्कस करने वाला हूँ। पोएसी फैमिली में आज मैं सबसे पहले डिस्कस करूंगा सिस्टमेटिक पोजीशन, यानी इसका क्लासिफिकेशन करेंगे। उसके बाद हम इसके डिस्ट्रीब्यूशन के देखने वाले हैं, किसके अंदर कितने जेनेरा, कितने स्पीसीज हैं और उसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे है, क्या पूरे वर्ल्ड में पाए जाते हैं या नहीं पाए जाते, कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं और किस रीजन में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। उसके बाद हमारा टॉपिक रहेगा डिस्ट्रीब्यूशन को कवर करने के बाद वेजिटेटिव कैरेक्टर्स, जिसके अंदर हम पढ़ते हैं रूट कैसा है, स्टेम कैसा है, लीफ कैसा है, हैबिट, हैबिटेट के बारे में। उसके बाद हमारा टॉपिक रहेगा इन्फ्लोरेसेंस, यानी कि जैसा कि इन्फ्लोरेसेंस के टॉपिक जो बेसिक टर्म है उसको कंप्लीट जरूर करें। अगर आपको नहीं पता है इन्फ्लोरेसेंस क्या होता है, ब्रैक्ट क्या होता है, कैलिक्स क्या होता है, ये सारे टॉपिक्स आप सबसे पहले कवर कीजिए और ये मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। ठीक है, वीडियो के अंदर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा। ठीक है, चैनल के अंदर जाएंगे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा और उसी प्लेलिस्ट में सब कुछ ऐड मैंने कर दिया है।
फिर उसके बाद हम इस फैमिली के अंदर डिस्कस करेंगे इन्फ्लोरेसेंस के बाद फ्लावर के बारे में, फ्लावर को देखेंगे किस तरह का फ्लावर है और फ्लावर के जितने भी पार्ट्स हैं उन सभी को स्टडी करेंगे। और फाइनली हमारा टॉपिक रहेगा Economic importance. दोस्तों Economic importance अलग से दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चंस में भी पूछा जाता है, तो उसको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करेंगे। और Economic importance के अंदर हमें क्या करना है, साइंटिफिक नेम याद करना है, ठीक है। कई बार क्या होता है, आप लोग क्या करते हैं, गेहूं गेहूं चावल यही लिख कर आ जाएंगे Poaceae के अंदर, लेकिन आपको क्या करना है, साइंटिफिक नेम लिखना है ताकि आपके नंबर ना कटे। एग्जामिनर आपके मार्क्स काट लेगा अगर आप साइंटिफिक नेम ना लिख कर आए। तो इसके जनरली जो एग्जाम्पल है वो हम जो रोज़ का खाना खाते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल इसके अंदर चावल आता है, ठीक है, चावल, गेहूं, मक्का, जिसे हम भुट्टा के नाम से भी जानते हैं, कई लोग इसको भुट्टा बोलते हैं। उसके बाद अगर हम गन्ने की बात करें तो गन्ने को कई लोग ईख बोलते हैं, और भोजपुरी, जो लोग भोजपुरी भाषा जानते हैं वो लोग इसको ऊख बोलते हैं। कहाँ जा रहे हो भैया? ऊख चूहने जा रहे हैं, मतलब गन्ने चूसने को कहेंगे चूहने जा रहे हैं, ठीक है। जितना भी यूपी का जो ईस्ट वाला रीजन है, यूपी के जितने भी ईस्ट वाले डिस्ट्रिक्ट है या बिहार, जहाँ पर ज़्यादातर भोजपुरी बोली जाती है, तो वहाँ पर इसको ऊख बोलते हैं। तो आपको ऊख वगैरह ये सब कुछ लिख कर नहीं आना, आपको डायरेक्टली साइंटिफिक नेम लिख कर आना है एग्जाम पेपर में, ठीक है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स, हेडिंग डाल लीजिए family Gramineae. दोस्तों family Gramineae का नाम according to ICBN, ICBN rules के अकॉर्डिंग इसका नाम चेंज करके रखा गया family Poaceae. और आज हम देखने वाले हैं सबसे पहले इसका सिस्टमेटिक पोजीशन यानी कि क्लासिफिकेशन। दोस्तों आपकी बुक्स या नोट्स के अंदर इसका जो क्लासिफिकेशन है वो दो तरीके से देखने को मिलेगा। Number first Bentham and Hooker का क्लासिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा, या फिर नंबर जो सेकंड क्लासिफिकेशन है वो हचिनसन के अकॉर्डिंग। तो दोनों तरह से क्लासिफिकेशन आपको मिल सकता है। और जनरली जो सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं समझता हूँ वो है बेंथम एंड हुकर का, उसके अकॉर्डिंग हम देखेंगे इसका सिस्टमेटिक पोजीशन या फिर इसका क्लासिफिकेशन, क्योंकि बेंथम एंड हुकर ने इसको डिवीजन कंसिडर किया। बेंथम एंड हुकर ने एंजियोस्पर्मी को, जिसके अंदर सभी के सभी फ्लावरिंग प्लांट्स रखे गए हैं, उसको इन्होंने डिवीजन कंसिडर किया। फिर उसके बाद बेंथम एंड हुकर ने एंजियोस्पर्मी को थ्री क्लासेस में डिवाइड किया, डाइकोटिलिडन्स, जिम्नोस्पर्मी, मोनोकोटिलिडन्स। और ये जो family Poaceae है ये मोनोकोटिलिडन्स के अंदर आती हैं, ठीक है। बेंथम एंड हुकर का क्लासिफिकेशन मैं डिस्कस कर चुका हूं, आप चैनल के अंदर जाएंगे तो आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर डिवीजन एंजियोस्पर्मी, क्लास मोनोकोटिलिडन्स। दोस्तों अगर मैं आपसे पूछूं कि आपके सामने कोई मैंने एक प्लांट रख दिया है, अगर आप मैं आपसे पूछूं कि ये डाइकोट प्लांट है या मोनोकोट प्लांट है, तो आप प्रैक्टिकली उसको कैसे बताओगे कि ये मोनोकोट है या डाइकोट है? तो उसके देखिए सबसे पहले तो मेन फीचर्स, जो जो मेन मेन टॉपिक्स हैं जिसके बेस पर आप इसको पहचान सकते हैं, कौन कौन से वो मेन सिम्टम्स हैं। तो पहला है दोस्तों उनकी लीफ। उनकी लीफ में आप देखेंगे वेनेशन किस तरह का है। तो अगर डाइकोट प्लांट होगा तो उसमें रेटिकुलेट वेनेशन आपको दिखाई देगा, जैसा कि आप यहाँ पर daigram में देख सकते हैं। लेकिन अगर वहाँ पर पैरेलल वेनेशन हुआ तो वो मोनोकोटिलिडन्स के पहचान है, ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं। उसके बाद आप फ्लावर्स को भी देख करके, जनरली क्या होता है, हम डाइकोट प्लांट्स के अंदर जो फ्लावर्स होते हैं वो पेंटामेरस होते हैं, जबकि आप मोनोकोटिलिडन्स के अंदर देखें तो वो फ्लावर जो होते हैं वो ट्राईमेरस होते हैं, ठीक है। उसके बाद सीरीज, सीरीज ग्लूमेसी के अंदर रखा गया। अच्छा, ये ग्लूमेसी का क्या मतलब हुआ?
दोस्तों इन, इनके अंदर जो, इन फैमिली के अंदर जो फ्लावर्स होते हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए एक पेरियंथ लाइक स्ट्रक्चर होती है जिसको हम ग्लूम्स बोलते हैं, और उस ग्लूम्स के नाम से इसका नाम रखा गया ग्लूमेसी, ठीक है। और भी कुछ इसमें, क्योंकि इसमें सेसाइल फ्लावर होते हैं तो उसको जो है ग्लूमेसी के अंदर रखा गया। ग्लूमेसी के अंदर जितने भी फ्लावर्स हैं वो सेसाइल फ्लावर्स आते हैं, स्पाइकलेट्स होते हैं, ठीक है, ये सब प्रेजेंट होते हैं। तो अब हम देखेंगे इसका डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। ये तो हमने देखा इसका सिस्टमेटिक पोजीशन, अब हम देखेंगे डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि इनका डिस्ट्रीब्यूशन ये कहाँ कहाँ तक इनका वितरण है। पहला पॉइंट है family Poaceae constitute the second largest family of monocotyledons. दोस्तों मोनोकोटिलिडन्स की सबसे जो सेकंड लार्जेस्ट फैमिली है जिसमें लगभग छः, सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव जेनेरा हैं एंड फाइव थाउजेंड स्पीसीज आपको इसमें दिखाई देगी, ठीक है। Mostly they are world wide in distribution. दोस्तों ज़्यादातर इसकी जो स्पीसीज है, ये जो आपको दिखाई दे रहा है सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव जेनेरा या फाइव हंड्रेड स्पीसीज आपको दिखाई दे रही हैं, इनमें से जो ज़्यादातर स्पीसीज है वो पूरे वर्ल्ड में डिस्ट्रीब्यूटेड है, यानी कि उनका जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा उसके लिए एक टर्म यूज़ किया जाता है कॉस्मोपॉलिटन, यानी कि इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो कॉस्मोपॉलिटन डिस्ट्रीब्यूशन है। एंड इंडिया, अब यहाँ पर और भी आप देखेंगे आगे point, mostly they are world wide in distribution. In India north temperate region is the chief centre of the distribution, और ये मोस्टली विंटर सीजन में इसको कल्टीवेट किया जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं वेजिटेटिव कैरेक्टर्स। वेजिटेटिव कैरेक्टर्स के अंदर मैंने आपको क्या बताया था कि इसके अंदर मोस्टली हम habit, root, stem and leaves की स्टडी करते हैं कि जो प्लांट्स हैं उनकी लीव्स कैसी है, रूट कैसा है, हैबिट क्या है उनका, स्टेम कैसा है। तो हैबिट में ये मोस्टली एनुअल हर्ब्स होते हैं। हर्ब्स यानी कि सॉफ्ट और ग्रीन, उनके जो स्टेम होगा वो सॉफ्ट और ग्रीन होगा। एनुअल यानी जो अपनी लाइफ साइकिल को सिर्फ एक साल में कंप्लीट करते हैं, ठीक है। मे बी बाई एनुअल भी होते हैं और पेरेनियल भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। So a few may be climbers, कुछ आपको क्लिम्बर्स और कुछ वुडी भी दिखाई देंगे, जैसे कि इसका एग्जांपल है बम्बूज, ठीक है। बम्बूज में आपको वुडी भी दिखाई देगा, वुड भी दिखाई देगा, यानी कि लकड़ी भी। हैबिट में हमने देखा। दूसरा पॉइंट हम देखते हैं रूट, इनकी जड़ें कैसी होती हैं, इन प्लांट्स के अंदर जो जड़ें पाई जाती हैं वो कैसी होती है। तो जनरली आपको एडवेंटिटुअस रूट दिखाई देगा और फाइब्रस, एडवेंटिटुअस रूट दिखाई देगा और फाइब्रस रूट दिखाई देगा, जैसे कि आप यहाँ पर डायग्राम्स में देख सकते हैं। उसके बाद पॉइंट आता है स्टेम। स्टेम कैसा है इनका। दोस्तों इनका जो तना होता है, स्टेम होता है, वो हर्बेसियस होता है, यानी सॉफ्ट होगा और ग्रीन कलर का होगा, ठीक है। उसके बाद होलो होगा, hollow except maize and sugar cane. दोस्तों अगर आप गन्ने को और मेज को, इन दोनों को अगर आप छोड़ दें तो इनमें जो स्टेम पाया जाता है वो होलो होता है, और होलो स्टेम के लिए एक टर्म यूज़ किया जाता है फिस्ट्यूलर। आपने पढ़ा होगा अपने नोट्स के अंदर, उसको कहा जाता है फिस्ट्यूलर। तो फिस्ट्यूलर स्टेम क्या होता है, जो अंदर से खोखला हो, होलो हो, ठीक है। और एक्सेप्ट माइज और शुगर, शुगर केन को छोड़ना पड़ेगा क्योंकि ये दोनों जो है होलो नहीं होते हैं। उसके बाद बात करते हैं सिलेंड्रिकल होता है इनका stem with distinct nodes and internodes. आपने गन्ने में देखा होगा, गन्ने का जो आधा भाग कुछ देर तक अगर आप गन्ना चूसते हैं तो आपने देखा होगा जो आप नोड्स वाला भाग जो है वहाँ से आपको कट करना पड़ता है, फिर इंटर नोड्स को आप कंप्लीटली चूसते हैं। तो आप यहाँ पर नोड्स, गन्ना जो होता है वो कंप्लीटली एक, एक बेस्ट एग्जाम्पल है नोड्स और इंटर नोड्स में डिवाइड दिखाने का, ठीक है। तो इनके जो स्टेम्स होते हैं वो नोड्स और इंटर नोड्स में डिवाइड होते हैं।
और उसके बाद इरेक्ट होते हैं, यानी कि ऊपर की तरफ उठे हुए भी दिखाई देंगे, प्रोस्टेट भी होंगे, क्रिपिंग भी दिखाई देंगे, ठीक है। तो ये इनका स्टेम का कैरेक्टर्स है। उसके बाद लीफ, जो इनके अंदर लीफ पाई जाती है, पत्तियां पाई जाती है, तो सिंपली सिंपल होती हैं, अल्टरनेट होती हैं, यानी कि एक के बाद एक, एक इधर, एक इधर, एक इधर, मतलब जैसे एक स्टेम बीच में है तो एक इधर दिखाई देगा, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, एक वहाँ पर, इस तरह से अल्टरनेट आपको दिखाई देंगे, ठीक है। Having a long linear blade, एकदम ब्लेड लाइक होती है। अगर आप गन्ने के पत्ती को अगर पकड़ के खींचोगे तो आपका हाथ, हाथ कट जाएगा, ऐसा लगेगा जैसे किसी ब्लेड से आपका हाथ काटा गया है, ठीक है। ब्लेड लाइक होती है। और दूसरा पॉइंट आगे बढ़ते हैं हम, have a long linear blade, parallel venation दिखाई देगा। ये तो मोनोकोटिलिडन्स का एक मेन फीचर्स है। गन्ने में भी आपको पैरेलल वेनेशन आपको लीफ दिखाई देगी लीफ के अंदर, ठीक है। जो लीफ के अंदर जो वेन्स प्रेजेंट होती है वो पैरेलली आपको दिखाई देंगे। उसके बाद leaf sheath as well as develop and sessile except Bambusa. अगर आप बम्बूसिया को छोड़ दें तो इसमें सेसाइल लीव्स पाई जाती हैं। सेसाइल लीव्स का मतलब समझते हैं जिसमें पेडिसल एब्सेंट हो, ठीक है। जनरली हम देखते हैं कि अगर जो पेडंकल होता है उससे डायरेक्टली कोई लीफ अटैच हो विदाउट पेडिसल, तब वहां पर उसको कहा जाता है सेसाइल लीफ, करेक्ट। अब आता है फ्लोरल कैरेक्टर्स। फ्लोरल कैरेक्टर्स के अंदर हम देखते हैं दोस्तों इन्फ्लोरेसेंस कैसा है, फ्लावर कैसा है, उसके बाद फ्लोरल के पार्ट्स को देखते हैं। तो दोस्तों फ्लावर कैरेक्टर्स की बात करें तो सबसे पहला पॉइंट आता है इन्फ्लोरेसेंस। इन्फ्लोरेसेंस की बात करें तो इसमें स्पाइक और स्पाइकलेट्स टाइप के और समटाइम्स पैनिकल भी आपको दिखाई देंगे, यानी कि दोस्तों इसमें जो है सेसाइल कंडीशन यहाँ पर आपको दिखाई देगी। इन्फ्लोरेसेंस के अंदर मैं आपको बता चुका हूँ सभी टाइप के कितने टाइप के इन्फ्लोरेसेंस होते हैं, ये सारे टॉपिक्स मैं कवर कर चुका हूँ। आप चैनल के अंदर जाएंगे जो पहले बेसिक टॉपिक, अगर आपको पता नहीं है स्पाइक क्या होता है, स्पाइकलेट्स क्या होता है, पैनिकल टाइप का इन्फ्लोरेसेंस क्या होता है, तब आपको सबसे पहले अपना बेसिक क्लियर करना पड़ेगा, और जो कि मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। तो इसको दोस्तों फटाफट नोट कीजिए। तो इन्फ्लोरेसेंस के टॉपिक को कवर करने के बाद अब आप हेडिंग डाल लीजिए नंबर फोर, फ्लावर। दोस्तों हम इन फैमिलीज़ के अंदर जो फ्लावर्स होते हैं उनमें ब्रैक्ट प्रेजेंट होता है, यानी कि वो ब्रैक्टिएट हैं। यहाँ पर हम जितने भी जिनेरा और स्पीसीज हैं उन सभी के रेस्पेक्ट में बात कर रहे हैं। तो फ्लावर जो है वो ब्रैक्टिएट भी होते हैं, सेसाइल भी होते हैं। सेसाइल फ्लावर वो होते हैं जिसमें पेडिसल एब्सेंट होता है, ठीक है, बीच में एक पेडंकल होता है और फिर पेडिसल की हेल्प से फ्लावर जुड़े रहते हैं। तो अगर पेडिसल डायरेक्टली पेडंकल से जुड़ा होता है तो उसको हम सेसाइल बोलते हैं। उसके बाद हर्मेफ्रोडाइट होते हैं, यानी कि मेल और फीमेल दोनों के दोनों जो फ्लावर के जो मेल पार्ट होता है और फीमेल पार्ट होता है वो एक ही फ्लावर में प्रेजेंट हो तो उसे हम बाइसेक्सुअल या हर्मेफ्रोडाइट फ्लावर बोलते हैं। यूनिसेक्सुअल भी फ्लावर इसमें नोटिस किया गया है, ठीक है। हर्मेफ्रोडाइट और यूनिसेक्सुअल दोनों फ्लावर इसमें पाए जाते हैं। जाइगोमॉर्फिक होते हैं, हाइपोगाइनस। तो एक चीज़ आप पर आप नोट करेंगे कि family Poaceae के अंदर एक्टिनोमॉर्फिक कंडीशन आपको नहीं दिखाई देगी, ठीक है। एक्टिनोमॉर्फिक कंडीशन में क्या होता है कि आप फ्लावर को किसी भी एंगल से कट करने की कोशिश करेंगे वो दो इक्वल पार्ट में कट जाएगा, चाहे आप इधर से काटे इधर से काटे कहीं से भी। लेकिन जाइगोमॉर्फिक में सिर्फ आप एक ही ऐसा प्लेन होता है जहां से इसको काट करके दो भागों में अलग कर सकते हैं, ठीक है। बाकी किसी भी अलग, सपोज आप जैसे फॉर एग्जांपल कोई हमारे पास एक फ्लावर है, वो सिर्फ एक ही ऐसा भाग होगा जहां से वो दो भागों में कट जाए। ऐसा नहीं है कि वो इधर से भी कट जाएगा, इधर से कटेंगे तो भी दो इक्वल पार्ट में कट जाएगा, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। ऐसा होगा तो वो एक्टिनोमॉर्फिक होगा।
तो फ्लावर हमने देखा ब्रैक्टिएट है, सेसाइल है, हर्मेफ्रोडाइट है, यूनिसेक्सुअल है, जाइगोमॉर्फिक है, सिमेट्री के बेस पर। ये जो आपने देखा एक्टिनोमॉर्फिक और जाइगोमॉर्फिक, ये फ्लावर की सिमेट्री के बेस पर इसका क्लासिफिकेशन है। फ्लावर हाइपोगाइनस है। हाइपोगाइनस का मतलब इसमें जो ओवरी होगी वो सुपीरियर होगी। अब ओवरी सुपीरियर है, इसका क्या मतलब है कि जैसे आपने फ्लावर देखा है, अब उसमें फ्लावर में क्या होता है कि आपने देखा है फ्लावर में फोर वॉल्स होते हैं, essential whorls, essential whorls. Essential whorls कौन कौन से होते हैं? एंड्रोसियम और गाइनियोसियम, ये इसेंशियल वॉल्स है। असेंशियल वॉल्स कौन कौन से होते हैं? देखिए इसेंशियल और असेंशियल में थोड़ा डिफरेंस समझना जरूरी है। असेंशियल में सेपल्स और पेटल्स होते हैं, तो सेपल, पेटल्स और एंड्रोसियम ये सब जो है अगर ओवरी के नीचे से निकल कर आए, ठीक है, नीचे से अराइज हो, यानी कि जो ओवरी है वो ऊपर की तरफ है, यानी सुपीरियर है, तो इस कंडीशन को कहा जाता है कि ओवरी सुपीरियर है, बाकी जो फ्लोरल पार्ट्स है वो ओवरी के नीचे से आ रहे हैं, करेक्ट। तो इस तरह का जो फ्लावर होगा वो हाइपोगाइनस कहलाता है। उसके बाद पेरियंथ, पेरियंथ की बात करें तो पेरियंथ जनरली इसमें एब्सेंट होता है। इसके अलावा हाउएवर लोडिक्यूल्स में भी considered as a highly reduce perianth. इनमें जो लोडिक्यूल्स प्रेजेंट होता है उसको हाईली रिड्यूस पेरियंथ कंसीडर माना, मतलब कि माना जाता है, ठीक है। एंड्रोसियम की बात करते हैं, यानी जो मेल पार्ट होता है फ्लावर का एंड्रोसियम, तो जनरली आपको दिखाई देंगे इसमें थ्री स्टेमेंस आपको दिखाई देंगे, ठीक है। जितने ज़्यादातर जो आपको फ्लावर्स दिखाई देते हैं उसमें थ्री स्टेमेंस दिखाई देंगे। अब ये जो स्टेमेंस है दोस्तों, इनकी संख्या सिक्स भी हो सकती है। जैसे फॉर एग्जांपल राइस, अगर आप राइस के उसमें इन्फ्लोरेसेंस में देखेंगे, उनमें फ्लावर्स में देखेंगे तो उसमें आपको सिक्स स्टेमेंस दिखाई देंगे। तो रेयरली सिक्स होते हैं, लेकिन जनरल जितने भी जेनेरा और स्पीसीज है उसमें जनरली आप उनके फ्लावर्स के अंदर देखेंगे तो थ्री स्टेमेंस ही दिखाई देंगे। अब इसमें फ्री और लॉन्ग फिलामेंट आपको दिखाई देंगे। हम देखते हैं स्टेमेंस के स्ट्रक्चर के अंदर ये एंथर कहलाता है और ये फिलामेंट कहलाता है। तो उसमें आप फिलामेंट देखेंगे, लंबे फिलामेंट होते हैं और फ्री होते हैं। हमने यहाँ पर बोला है एंथर जो होता है वो बाइसेलेड होते हैं, ठीक है, और वर्सेटाइल होते हैं। वर्सेटाइल का मतलब क्या होता है, जैसे ये एंथर आपको दिखाई दे रहा है और ये फिलामेंट से जुड़ा हुआ है, ये इधर इधर उधर हिल सकता है, यानी कि मूव कर सकता है ऐसे ऐसे, जैसे हवा चलेगी तो ये इधर भी मूव करेगा, इधर भी मूव करेगा, तो इसको कहा जाता है वर्सेटाइल नेचर, ठीक है। एंड्रोसियम जो कि मेल पार्ट होता है फ्लावर का, उसके बाद हम बात करते हैं गाइनोशियम के बारे में। तो गाइनोशियम में मोरो मोनोकार्पेलरी यानी कि एक सिंगल कार्पल इसमें प्रेजेंट होता है। ओवरी सुपीरियर होती है, जिसके बारे में ऑलरेडी बता चुका हूं कि जिसमें जो फ्लोरल पार्ट्स होते हैं जैसे कि फॉर एग्जांपल सेपल्स, पेटल्स या स्टेमेंस, ये ओवरी के नीचे से निकलते हैं तो उसको हम सुपीरियर ओवरी बोलते हैं। यूनिलोक्यूलर यानी कि सिर्फ एक लोक्यूल इसमें प्रेजेंट है और उस लोक्यूल के अंदर एक सिंगल ओव्यूल प्रेजेंट है, correct, unilocular with single ovule. और इसमें जो स्टाइल होते हैं उसमें स्टाइल की संख्या दो होती है और इसमें बेसल प्लेसेंटेशन पाया जाता है। बेसल प्लेसेंटेशन का मतलब आप क्या समझते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल किसी लोक्यूल के अंदर एक सिंगल ओव्यूल है और वो बेस पे है तो उसको कहा जाता है बेसल प्लेसेंटेशन, ठीक है, वो प्लेसेंटा की हेल्प से बेस पर, बेस वाले पार्ट्स पे जुड़ा हुआ है।
तो हमने देखा एंड्रोसियम, गाइनोशियम, अब हम देखते हैं फ्रूट के बारे में। तो नंबर एट पॉइंट आप हेडिंग डाल लीजिए फ्रूट। फ्रूट इसमें कैरियोप्सिस टाइप का होता है, यानी कि जो सीड कोट होता है, ठीक है, आपने फ्रूट की स्ट्रक्चर के अंदर देखा होगा, एक तो सीड कोट होता है, ऊपर से नंबर सेकंड जो होता है पेरिकार्प। तो सीड कोट और पेरिकार्प जो होते हैं आपस में फ्यूज होते हैं, तो कैरियोप्सिस के अंदर समटाइम्स आपको बेरी भी दिखाई देगा, नट फ्रूट भी आपको दिखाई देगा। सीड इसमें जो होता है वो एंडोस्पर्मिक सीड आपको दिखाई देगा। पॉलिनेशन इनके अंदर क्रॉस पॉलिनेशन होता है और वो भी विंड के थ्रू, यानी कि हवा के थ्रू इसमें पॉलिनेशन होता है और वो भी क्रॉस पॉलिनेशन होता है। अब हम बात करें फ्लोरल formula की, तो देखिए अगर हम सभी के रेस्पेक्ट में बात करें, ठीक है, जितने भी स्पीसीज और जेनेरा हैं उसके रेस्पेक्ट में अगर हम फ्लोरल formula गिवन करने की कोशिश करें तो आपको दिखाई देगा इसमें, क्योंकि हमने देखा ब्रैक्ट भी प्रेजेंट है तो हम लिख देंगे बी आर, ठीक है, ब्रैक्टियोल अगर प्रेजेंट है तो हम ब्रैक्टियोल भी यहाँ पर लिखेंगे। अगर वहाँ पर सिंगल सिर्फ और सिर्फ अगर वो कोई फ्लावर यूनिसेक्सुअल है, ठीक है, तो यूनिसेक्सुअल में अब यहाँ पर हो सकता है कि उस, उस फ्लावर के अंदर सिर्फ मेल पार्टी प्रेजेंट है या फिर सिर्फ फीमेल पार्टी प्रेजेंट है, और वो कभी-कभी ऐसा होता है कि फ्लावर बाइसेक्सुअल भी होता है, तो उसके लिए हम ये सिंबल यूज़ करते हैं, ठीक है। उसके बाद पेरियंथ, इसमें पेरियंथ की संख्या दो या तीन हो सकती है, एंड्रोसियम की संख्या तीन भी हो सकती है और छः भी हो सकती है। छः हमने वहाँ पर राइस के अंदर देखा था। गाइनोसियम इसमें वन होता है, ठीक है, इसमें गाइनोशियम सिर्फ एक होगा और उसमें वो भी सुपी, यहाँ पर ओवरी जो होगी वो सुपीरियर होगी, तो उसके लिए हम यहाँ पर ये साइन यूज़ करते हैं नीचे की तरफ। तो ये सभी के रेस्पेक्ट में बोली गई बातें हैं, ठीक है। उसके बाद आता है ट्रिटिकम एस्टिवम, लेकिन आप एक बेसिक एग्जांपल दे सकते हैं। एग्जाम पेपर में आप कैसे एक्सप्लेन करेंगे, एक तो आपको ये जो मैंने यहाँ पर आपको daigram दिखाई दे रहा है ये आप बना लेंगे, फ्लोरल formula, फ्लोरल daigram आप बना लेंगे। फिर उसके बाद ट्रिटिकम एस्टिवम यानी कि वीट प्लांट का आप एग्जाम्पल दे सकते हैं, जिसमें जिसका formula है, इसमें ब्रैक्ट प्रेजेंट होते हैं तो हम लगा देंगे ब्रैक्टियोल प्रेजेंट होता है। ये जो आप सिंबल देख रहे हैं ये जाइगोमॉर्फी का सिंबल है, ठीक है। जैसे हम परसेंटेज में भी इसको रिप्रेजेंट किया जाता है तो समटाइम्स आपको इस तरह से भी रिप्रेजेंट किया जा सकता है। तो ये जाइगोमॉर्फिक होता है, बाइसेक्सुअल होता है, यानी कि मेल और फीमेल जो फ्लावर के पार्ट्स है वो एक ही फ्लावर के अंदर है, मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन एक ही फ्लावर के अंदर प्रेजेंट है, तो वहाँ पर ये बाइसेक्सुअल हो जाएगा। पेरियंथ की संख्या टू है और एंड्रोसियम की संख्या थ्री होती है और गाइनोशियम सिंगल होता है और वो सुपीरियर ओवरी होती है। तो इस तरह से ट्रिटिकम एस्टिवम का ये फ्लोरल formula और ये फ्लोरल daigram हो जाएगा। इसको फटाफट नोट कीजिए। अब हम डिस्कस करेंगे Economic importance के बारे में। दोस्तों family Poaceae की Economic importance I think आपने ट्वेल्थ में ही याद कर लिया होगा, जिसमें सबसे फेमस एग्जांपल है नंबर फर्स्ट ट्रिटिकम वल्गेरी, यानी कि वीट प्लांट। वीट प्लांट से वीट मिलता है और वीट से रोटी बनता है और भी कई तरह के तरह तरह के फूड मटेरियल बनते हैं। तो फूड वैल्यू, मेडिसिनल वैल्यू दोनों तरह की इनकी वैल्यूज़ है और कई तरह की इनकी वैल्यूज़ आपको देखने को मिलेगी। नंबर सेकंड है ओरिजा सेटिवा यानी कि राइस, अवेना सेटिवा यानी कि ओट्स आ जाएंगे, सेकेनम ऑफ सेकेरम ऑफिसिनेरम यानी शुगर केन, शुगर केन गन्ने से चीनी बनती है, चीनी और गुड़ भी बनता है। तो मतलब कई सारे इसके Economic importance इनकी वैल्यू है। उसके बाद होर्डियम वल्गेरी यानी कि जवाहर और मक्का भुट्टा के भी आप साइंटिफिक नेम याद कर सकते हैं। ये फाइव साइंटिफिक नेम आप अच्छे से याद करके Economic importance को कंप्लीट कर सकते हैं।
तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। इसी तरह की और भी वीडियोस पाने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।